हेलो नमस्कार दोस्तों, उत्कर्ष परिवार में आप सब लोगों का दिल खोल के स्वागत है। जी हाँ मेरे दोस्तों, आज आप सबके लिए एक अति महत्वपूर्ण वीडियो जो आपकी ज़िंदगी में खूब सारी नए ज्ञान के अंबार को लाएगा और आने वाली खूब सारी बीमारियों को आने से रोकने में भी मददगार साबित होगा। अपन बात कर रहे हैं आज जैसे कि World Hepatitis Day है, तो World Hepatitis Day में बात कर रहे हैं कि Hepatitis क्या होता है, Hepatitis कैसे हो सकता है, किस प्रकार के लक्षण आ सकते हैं या क्या अपन बचाव कर सकते हैं। नॉर्मली तरीके से देखेंगे, एग्जाम पॉइंट ऑफ से अपन पढ़ते रहते हैं, लेकिन आम नागरिकों के लिए भी ये वीडियो अति महत्वपूर्ण होने वाला है कि किस प्रकार से हम Hepatitis का उपचार कर सकते हैं और क्या Hepatitis ठीक हो सकता है या नहीं होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि World Hepatitis Day कब सेलिब्रेट किया जाता है। तो आज 28 जुलाई जो आपकी तारीख है वही World Hepatitis Day के बारे में। आज के Hepatitis Day की थीम के बारे में बात करें, हर साल हर एक वर्ल्ड डे होता है वो अपनी थीम देता है। तो अगर बात करें World Hepatitis Day के बारे में, World Hepatitis Day की जो थीम्स निकल के आएगी वो देखने को मिलेगी One Life One Liver, यानी एक जिंदगी एक लिवर। अगर बात करते हैं कि ये Hepatitis क्या होता है, तो लिवर का इन्फ्लामेशन हो जाना या लिवर में बीमारी का पाया जाना Hepatitis कहलाता है। तो Hepatitis के अंदर अगर सिंपल सी बात करें तो Hepatitis होता क्या है, तो आपको मानना है कि ये एक प्रकार का इन्फेक्शन है, किसका, लिवर का। अगर मैं प्यारे दोस्तों बात करूं कि Hepatitis कितने प्रकार के होते हैं, तो मेनली पांच प्रकार के, ए बी सी डी ई। अगर बात करते हैं कितने प्रकार के हो सकते हैं, तो Hepatitis ए होता है, बी होता है, सी होता है, डी होता है, ई होता है। अपन बात कर रहे हैं कि Hepatitis जो ए और ई होते हैं ये होते हैं खाने पीने के कारण की, यानी खाने पीने में अगर आपने साफ सफाई नहीं रखी, गंदे पानी से खाना बना लिया या आप पुराना खाना खा लिया, खुला पड़ा खाना खा लिया, ऐसी कोई चीजों के माध्यम से आपको Hepatitis ए और ई हो सकते हैं। वहीं पे Hepatitis बी और बी, सी और डी कैसे होते हैं, तो आपस में ब्लड कांटेक्ट होने से, कोई गलत सिरिंज वगैरह निडल वगैरह काम में लेने से, आपस में कोई पुरानी ब्लेड वगैरह का कट लग जाने से, कुल मिलाकर के खूनों का आदान प्रदान या सेक्सुअल इंटरकोर्स से भी कौन सा हो सकता है, बी, सी और डी वाला Hepatitis देखने को मिल सकता है। तो Hepatitis के होने के कारण अगर बात करते हैं, यानी कोजेज क्या निकल के आ सकते हैं, तो कोजेज के अंदर अपन आम नागरिकों की तरह देखें तो पहला तो अपन लिख सकते हैं contaminated food and water. Contaminated food and water का मतलब सही से खाना ढंग का नहीं था या पानी सही नहीं था तो उसके कारण हो सकता है। या दूसरा बोल सकते हो कॉन्टैक्ट विथ इन्फेक्टेड ब्लड, यानी कोई दूषित खून था किसी मरीज का, उसके संदर्भ में आप कॉन्टैक्ट में आ गए तो हो सकता है। तीसरा आईवी ड्रग यूजर्स, आईवी ड्रग यूजर्स का मतलब आपको पता होगा कि खूब सारे लोग नशीली दवाइयों का सेवन करते रहते हैं, उन लोगों में हो सकता है, या फिर अपन इंजेक्शन कभी किसी मरीज को लगा रहे हैं और ध्यान से चेंज नहीं करेंगे तो भी उसे Hepatitis हो सकता है। क्लियर? तो ये इस प्रकार से देखने को मिलता है। नेक्स्ट, लीवर का बीमार हो रहा है तो लीवर कब प्रभावित होगा? जब आप लीवर फेट का, लीवर का काम होता है फेट को इमल्सिफाई करना, यानी बाइल निकालेगा, और बाइल यानी वो एक जूस जैसा कोई पदार्थ होता है जिसके माध्यम से फेट घुलती है। तो वो व्यक्ति जो हाई फैटी डाइट खाते हैं, हाई फैटी डाइट का मतलब ये जो पिज्जा बर्गर ये स्ट्रीट फूड जो भी होते हैं वो सारे हाई फैटी डाइट है। पिज्जा खा लिया, बर्गर खा लिया, मंचूरियन खा लिया, चाउमीन खा लिया, ये जो जंक फूड खा रहे हो ये सब हाई फैटी डाइट है जो हमारे लीवर को क्या करते हैं, बीमार करेंगे। बीमार करने का मतलब हो गया कमजोर करेंगे, और जो चीज कमजोर पहले से है उस पर प्रभाव बीमारी का ज्यादा पड़ता है। तो कहीं ना कहीं लीवर, लीवर को प्रभावित करने वाली चीजों में आप बोल सकते हो high fatty diet. High fatty जो डाइट होती है वो आपको लीवर को क्या करती है, डैमेज करती है। जब पहले से लीवर आपका थोड़ा बहुत प्रभावित होगा तो उसके कारण मरीज में Hepatitis होने के चांसेज बढ़ जाते हैं। क्लियर है? तो ये अपन ने नॉर्मल से कारण के अंदर बात की है कि मेन मेन से कैसे देखने को मिल सकता है, बाकी तो बहुत जितना गहराई में जाए उतना कम है। नेक्स्ट अगर बात करते हैं कि सर अगर किसी भी व्यक्ति को Hepatitis हो जाता है तो लक्षण कैसे आएंगे, तो तमाम लक्षण आएंगे लीवर से रिलेटेड। लीवर से रिलेटेड का मतलब देखने को मिलेगा मरीज में बुखार होगा, बोले तो फीवर, मरीज में आपका राइट अपर क्वाड्रेंट पेन होगा। राइट अपर क्वाड्रेंट का मतलब आपके दाएं साइड में ऊपर से यहां से दर्द देखने को मिलेगा, दाएं साइड पेट के ऊपर वाले हिस्से में आपको दर्द होगा, आपको बुखार होगा, आपको नोजिया वोमिटिंग बोले तो जी मचलाना और उल्टी देखने को मिलेगी। आपको क्या देखने को मिलेगा, जी मचलाना और उल्टी जैसी समस्याएं होगी। नेक्स्ट आपका थोड़ा वजन कम होना शुरू हो जाएगा, वेट लॉस हो जाएगा, आपको भूख नहीं लगेगी बोले तो एनोरेक्सिया देखने को मिलेगा। लीवर ऐसे सिम्टम के कारण मरीज की आंखें येलो कलर की हो जाएगी, येलो स्क्लेरा। आपके यूरिन, यूरिन का जो कलर होगा वो भी कैसा मिलेगा आपको, येलो मिलेगा। स्टूल का कलर भी आपको वैसा ही देखने को मिलता है। तो ये ऐसे मोटे-मोटे रूप में अगर अपन लक्षण की बात करें तो मरीज में क्या होगा, Hepatitis जब भी इंफेक्शन होता है तो बुखार आएगा। राइट अपर क्वाड्रेंट पेन का मतलब दाएं साइड पेट में ऊपर की साइड में दर्द देखने को मिलेगा, भारीपन रहेगा, जी मचलाएगा, उल्टी होगी, वजन कम हो जाएगा मरीज का। वजन कम क्यों हुआ? क्योंकि लीवर काम नहीं कर रहा है, खाना पीना हो नहीं रहा है तो वजन कम रहेगा, मरीज को भूख लगना बंद हो जाएगी। येलोइश स्क्लेरा, स्क्लेरा का मतलब मरीज की जो आंखें के अंदर, आंखों में जो ये व्हाइट पोर्शन आपको दिख रहा है, यहां मेरी आंखों में नहीं देखना है, ध्यान रखिएगा, अपने कांच में जाकर के देखें, जो व्हाइट कलर का आपको आंखों का पोर्शन दिख रहा है वो पीला कलर का हो जाएगा।
मरीज का यूरिन भी पीला पीला आएगा और स्टूल भी मरीज का कैसा देखने को मिलेगा, वैसा ही देखने को मिलेगा। ऐसे लक्षण आते हैं तो आप समझ लेना कि या तो आपका लीवर प्रभावित है और या लीवर में कोई कोई बीमारी है, या तो पीलिया हुआ है या आपको Hepatitis हुआ है। समझ पा रहे हो मेरी बात को? तो होने का कारण के अंदर चीजें देख ली। नेक्स्ट इस प्रकार से अपन ने इसके लक्षण देख लिए। और अगर ऐसे लक्षण आते हैं तो इलाज के लिए आपको कहां जाना चाहिए? ट्रीटमेंट के लिए हॉस्पिटल जाना है। ट्रीटमेंट के लिए आपको कहां जाना है? हॉस्पिटल में जाना है। और इन तमाम प्रकार के Hepatitis का आपका इलाज उपलब्ध होता है, इसमें आपको दवाई दी जाएगी। लेकिन अगर अपन घर पे बात करते हैं, ट्रीटमेंट का प्रोटोकॉल बहुत लंबी मेडिसिन वगैरह प्रोटोकॉल चलेगा। नेक्स्ट अगर अपन बात करें कि सर इसका बचाव कैसे कर सकते हैं, प्रिवेंशन, Hepatitis का हम बचाव कैसे कर सकते हैं, तो सबसे पहला हैंड हाइजीन। हैंड हाइजीन का मतलब आप अपने हाथों को साफ सुथरा रखें, खाना खाने से पहले हाथों को धोएं, खाने को बनाने से पहले खानों को अच्छे से साफ सुथरे बर्तन में बनाएं, खाना धो करके बनाएं। ये ऐसी चीज यानी अपने हाथों को साफ रखें सबसे पहला काम। दूसरो आपको क्या करना है, हेल्थी एंड फ्रेश फूड का यूज लेना है। खाने के लिए शुद्ध खाना खाएं और ताजा खाना खाने की कोशिश करें, पुराने बासी खाने को न खाएं, जिससे आपका लीवर मजबूत रहेगा। कोशिश ये करें कि हाई फैटी डाइट न खा करके लो फैटी डाइट खाएं। लो फैटी डाइट का मतलब होता है तेल तली हुई चीजें ज्यादातर नहीं खानी है, स्ट्रीट फूड ज्यादा नहीं खाना है, ये जंक फूड ज्यादा मत खाओ, लो फैटी डाइट खाओ। लो फैटी डाइट खाओगे तो आपका लीवर का ज्यादा वर्कलोड ही नहीं बढ़ेगा, तो लीवर बीमार ही नहीं होगा, और जब बीमार नहीं होगा तो वो मजबूत काम करेगा। लो फैटी डाइट जैसी चीजें। अगर आप कोई अस्पताल में जा रहे हो तो ये आपस से जो ब्लड के माध्यम से फैलते हैं Hepatitis बी, सी और आपका डी, इनका बचाव करने की कोशिश करें। नई सिरिंज डॉक्टर को बोलें कि मेरे लिए डॉक्टर या nursing स्टाफ को नई सिरिंज काम में लें। आपस में कोई ब्लेड वगैरह काम में ले रहे हैं तो नहीं लें। कहीं पे खून पड़ा है तो खून को डायरेक्टली न छुएं, ऐसे बचाव करने की कोशिश करें। हो सके तो कम से कम इंजेक्शन जैसी चीजें, कम से कम इन चीजों को बचाव के अंदर लाने की कोशिश करें। Hepatitis ए और ई के लिए साफ सुथरी चीजों का प्रयोग करने की कोशिश करें। तो यहां क्या देखने को मिलेगा, अवॉइड, इसका बचाव करने की भी कोशिश करें। ध्यान रखिएगा कि आपस में जो ब्लड वगैरह है उनका बचाव करें। जरूरत नहीं है तो बार बार खुद को ब्लड ट्रांसफ्यूजन नहीं करवाएं, बिना फालतू इंजेक्शन नहीं लगवाएं, कोई चीरा कट नहीं लगवाएं, कोई ब्लड सीजर का काम में नहीं लें। नेक्स्ट अगर कोशिश करें कि आपस में पर्सनल बिलोंगिंगनेस को शेयर नहीं करें, जैसे कि आप अपने रेजर से सेविंग कर रहे हो और आपका दोस्त ही उसी से कर रहा है, नहीं, उन चीजों को सेपरेट रखें। तो याद रखिएगा avoid to share personal belongingness.
आपस में चीजों को शेयर करने से बचाएं, ताकि जैसे कि इसमें क्या लिख सकते हो, रेजर लिख सकते हो, ब्लेड लिख सकते हो, नेल कटर वगैरह लिख सकते हो। ये सारी चीजों को कोशिश करें कि आपस में शेयर नहीं करें। इस प्रकार से आप अपने आप को क्या करोगे, इससे बचाओगे। अगर घरेलू नुस्खे में बात करोगे कि सर हमें अगर Hepatitis जैसी कुछ समस्या हो गई तो हमें क्या करना चाहिए, देखो हॉस्पिटलाइज वाली चीज हो गई, लेकिन इसके अलावा आप पानी ज्यादा पिए, इंक्रीज फ्लूइड इंटेक, पानी को ज्यादा पिए। इस टाइम जैसे ही आपको Hepatitis हो जाता है आपको प्रॉपर लो डाइट पे खुद को ले आना है, और अगर जरूरत से ज्यादा हो गया तो आपको खुद को भूखा रखना भी शुरू कर देना है, समझ पा रहे हो, ताकि आपके लीवर का वर्कलोड नहीं बढ़ेगा और आपकी बीमारी सही होने में अच्छा समय या कम समय के अंदर बीमारी ठीक हो जाएगी। नेक्स्ट, सारे प्रकार के Hepatitis आपस में ठीक हो सकते हैं, उनको लेकर के घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। Hepatitis कौन सा किस प्रकार से क्या होता है या कैसे बचाव कर सकते हैं, ये अपन ने इस वीडियो सेशन में देखा है। ये Hepatitis डे के दिन आपको ये चीज सीखनी है कि हम ज्यादा फैटी डाइट नहीं खाएंगे, लो फैटी डाइट खाएंगे, अपने लीवर की सुरक्षा करेंगे। लीवर एल्कोहल मुद्दा तो रह गया, डीएम ब्रांड ढोला मारू, ध्यान रख लीजिएगा। अगर आपके लीवर के अंदर अपन ने इतने कारण लिखे हैं, उन कारण में ध्यान रखिएगा, आपको अल्कोहल को भी प्रायोरिटी में रखना है कि किससे देखने को मिल सकता है। अल्कोहल, अल्कोहल भी आपके लीवर को क्या करता है, बीमार करता है, तो कोशिश करें कि दारू का सेवन ना करें। क्लियर है, ध्यान रखिएगा, कोशिश करें कि दारू का सेवन नहीं करें। तो आसान भाषा में Hepatitis का मतलब लीवर का इन्फ्लामेशन है, जो एक प्रकार का वायरस से होता है मेनली, चलेगा। इसके अंदर अपन ने बात कर ली कि ये गंदा खाना, साफ सुथरा खाना नहीं खाया तो हो सकता है आपस में ब्लड के कॉन्टेक्ट से, अलग अलग गलत इंजेक्शन वगैरह से, हाई फैटी डाइट के कारण देखने को मिल सकता है, या आप अल्कोहल का यूज लेते हैं तो आप में हो सकता है। नेक्स्ट अगर इंपॉर्टेंट चीज के बारे में अगर बात करें, इसके बाद में क्या हो सकता है, मरीज को बुखार जैसे लक्षण, अपर क्वाड्रेंट यानी ऊपर की साइड में, राइट दाहिने साइड में पेन, जी बचलाना, मरीज को उल्टी का आना, मरीज में वजन कम हो जाना, आंखों का पीला पड़ जाना, यूरिन का पीला सा पाया जाना, स्टूल का पीला सा देखा जाना, ये लक्षण होते हैं। इलाज ऐसे लक्षण आते हैं तो आपको तुरंत प्रभाव से खुद को अस्पताल ले जाना है और ज्यादा पानी पीना है, फैटी डाइट कम लेनी है। बचाव के लिए बोल दिया कि हाथों को साफ सुथरा रखें, साफ सुथरा खाना खाएं, फ्रेश फूड खाएं, पुराना खाना नहीं खाएं, आपस की खुद की चीजों को किसी के साथ शेयर नहीं करें, कोशिश करें बिना फालतू ऑपरेशन, चीर फाड़, सर्जरियां प्लान नहीं करें। अगर किसी अस्पताल में इंजेक्शन विंजेक्शन लगाना है तो साफ सुथरा नया इंजेक्शन काम में लें, हाइजीन मेंटेन करें, बचाव करें, किसी के ब्लड के कॉन्टेक्ट में नहीं आए। सेक्सुअल इंटरकोर्स से भी Hepatitis बी सी डी फैलता है, तो कोशिश करें कि आपको क्या करना है, कॉन्ट्रासेप्शन यूज काम में लेना है ताकि आपकी प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी। चलेगा। I hope आप सब लोगों ने इस वीडियो सेशन को अच्छे से सीखा होगा, अच्छे से एंजॉय किया होगा। अगर वीडियो लगा अच्छा और इन्फॉर्मेटिव तो क्लास को लाइक कर दीजिएगा, मैक्सिमम लोगों तक शेयर कर दीजिएगा ताकि हर एक उस शख्सियत को इसके बारे में जानकारी मिले कि Hepatitis क्या है और इलाज भी इसका अच्छे से संभव है। तो आप भी अपने लीवर की सुरक्षा कीजिएगा, आपके घर वालों की लीवर की सुरक्षा कीजिएगा और तमाम नागरिकों तक ये इन्फॉर्मेशन को शेयर कीजिएगा। हंसते रहे, मुस्कुराते रहे, पढ़ते रहे, मस्त रहे, बने रहे उत्कर्ष परिवार के साथ और कर दिखाएगा कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। Thank you so much.